The patwari और कानूनगो ने अपनी मांगों को लेकर हड़ताल को दो दिन और बढ़ा दिया है। पटवारी और कानून 18 और उन्नीस जनवरी को भी हड़ताल पर रहेंगे। विदित है कि पटवारी तीन जनवरी से काम छोड़कर लगातार हड़ताल पर है। इस कारण आमजन काफी परेशान है। रेवेन्यू पटवार और कानूनगो एसोसिएशन के बैनर तले चल रहे सांकेतिक धरने को मंगलवार को सुभाष चंडालिया नगर निगम कर्मचारी संघ के जिला पानीपत प्रधान ने समर्थन दिया। साथ ही उन्होंने कहा कि सरकार एक तरफ तो कहती है कि हम सबका विकास करेंगे, सबको साथ लेकर चलेंगे, तो पटवारी भी इस विचारधारा में शामिल करने चाहिए। जो सरकार ने मांग मान ली है उसको पूरा कर देना चाहिए। आपको बता दें कि आजाद सिंह मलिक पूर्व प्रदेश अध्यक्ष Haryana रोडवेज व वर्तमान Haryana किसान कांग्रेस के प्रदेश उपाध्यक्ष ने कहा कि सरकार कर्मचारियों के साथ खिलवाड़ कर रही है, इस खिलवाड़ को बंद करे। सरकार कर्मचारियों की मांग पूरी करे और इन्हें जनता के काम को करने के लिए काम पर लौटा दे। मलिक ने कहा कि सरकार से तानाशाही रवैये से सरकार कर्मचारियों को परेशान कर रही है, इससे काफी रोष फैलता जा रहा है। तो वहीं पटवारी एसोसिएशन के प्रधान मुकेश कुमार और विजेंद्र शर्मा उप प्रधान ने कहा कि हम कर्मचारी जनता और सरकार का काम करना चाहते हैं, परंतु सरकार कर्मचारियों को धरने पर बैठने के लिए मजबूर कर रही है। इस कारण पानीपत जिले में तीस हजार से ज्यादा इंतकाल पेंडिंग है। लगभग पंद्रह हजार डोमिसाइल आय प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र भी पेंडिंग है। लगभग पचास करोड़ रुपए का राजस्व को नुकसान हो चुका है। यदि सरकार समय रहते न जागी तो आगे कर्मचारियों में काफी रोष फैलता जाएगा। इसके साथ ही तेरह दिन बाद भी सरकार ने धरने पर चल रहे पटवारी और कर्मचारियों को कोई सूद नहीं ली है। इस कारण इस कड़ाके की सर्दी में आमजन और कर्मचारी काफी परेशान है। खैर, आपको बता दें कि आज भी सरकार ने कोई वार्तालाप के लिए नहीं बुलाया, न ही समस्या का कोई समाधान निकाल सकी है। इस कारण प्रांतीय कार्यकारिणी ने 18 और उन्नीस जनवरी को धरने का आह्वान किया है। आज धरना में नगर निगम कर्मचारी संघ पानीपत के उप प्रधान बलराज कृष्ण बागड़ी, राजेंद्र ओम प्रकाश, वेद प्रकाश सचिव और clerk Bharat Singh, Surjit Pankaj clerk C A W S के प्रतिनिधियों ने धरने को संबोधित किया। तो अभी के लिए केवल इतना ही। देश और दुनिया की ऐसी तमाम जानकारी और खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ इंडिया न्यूज हरियाणा पर। नमस्कार।